हाय, मैं saurabh r shinde। आज हम देखने वाले हैं कॉर्पोरेट फाइनेंशियल अकाउंटिंग का जो क्वेश्चन पेपर है आपका m.com सेमेस्टर 4 के लिए, ठीक है। देखो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हो डिस्प्ले पे आपको दिख रहा है ये जो क्वेश्चन पेपर है ये 2019 का है। आप देख सकते हो कि जैसे कि जो फर्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है वो है हमारा कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट वाला, राइट। जैसे कि देखो यहाँ पे राज लिमिटेड और करण लिमिटेड दो कंपनीज है, राइट, और कुछ नीचे यहाँ पे एडजस्टमेंट है, आप देख सकते हो, ठीक है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ये क्वेश्चन नंबर 1 को अगर और का क्वेश्चन आप ध्यान से देखोगे ना तो सेम वो भी कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट का है। इसका मतलब आपको समझ में आ रहा है, इसका मतलब क्या है, हर एक पेपर में ये आप देख लो या अगला वाला पेपर में दिखाने वाला वो भी आप देख लो, इसमें ये इसी टाइप से पूछा गया, मतलब आपको ये कंपलसरी आपको ये टॉपिक करना ही पड़ेगा कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट वाला। मुझे पता है थोड़ा सा अलग है, हार्ड नहीं है, देखो कॉमन है, उसकी वर्कआउट वगैरह कॉमन रहती है, लेकिन आपको थोड़ा ये लेंदी होने के वजह से थोड़ा सा अलग लग रहा होगा, लेकिन आपको डेफिनेटली ये 100% ये टॉपिक पहले करना है। क्वेश्चन नंबर 1 कंपलसरी इस पे ही आएगा, ठीक है। अगर आप बात करो क्वेश्चन नंबर सेकेंड की, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो क्वेश्चन नंबर सेकेंड है वह हमारा वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, ठीक है, वैल्यूएशन ऑफ फर्म और वैल्यूएशन ऑफ गुडविल जिसे हम कहते हैं उस टॉपिक में से है। अगर आप ध्यान से देखोगे ये क्वेश्चन नंबर 2 जो पूछा है यहाँ पे, find out value of business, मतलब बिजनेस की वैल्यू यहाँ पे पूछिए, and equity shares on the basis of earning capacity method से इक्विटी शेयर की वैल्यू पूछिए, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको। देखो यहाँ पे वैल्यू ऑफ बिजनेस आपको पूछा है और उसके बाद इक्विटी शेयर्स की वैल्यू पूछी है, ठीक है। देखो और अगर आप देखोगे ये क्वेश्चन नंबर 2 था, उसके बाद देखो उसको और को जो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 2ए, तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये खाली 8 मार्क्स को, मतलब यहाँ पे उसमें 2 में ए है जो कि 8 मार्क्स को पूछा गया है, जो कि सेगमेंट, हाँ जो हमने देखा है देखो सेगमेंट अकाउंटिंग उसमें से पूछा गया है। देखो ये जो फर्स्ट आपका मतलब, अ, सेकेंड एक्चुअली, अ, रेगुलर बुक में वो चैप्टर है हमारा, जिसमें स्टैंडर्ड का, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का, उसमें मोस्ट ऑफ जो भी सम आते हैं 8 या 7 मार्क्स को आपको पूछे जाएँगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे 8 मार्क्स को पूछा गया देखो, और उसको जो सेकेंड मतलब, मतलब क्वेश्चन नंबर 2 बी अगर पार्ट देखोगे तो उसमें से ही ये देखो आप अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 16 के हिसाब से आपको जो भी यहाँ पे दिया उसकी वैल्यू निकालनी है, राइट, देख सकते हो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 16 ये भी टॉपिक है आपको पता है। अभी ये हुआ क्वेश्चन नंबर 2। अभी यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 3 अगर आप देखोगे तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 3 अगर आप ध्यान से देखोगे, ये भी यहाँ पे देखो क्या पूछा है उन्होंने, Fair value, market value, net asset value, share, मतलब वैल्यू ऑफ शेयर्स। हाँ, same value of business topic है ना, क्वेश्चन नंबर टू में जो पूछा वही है। देखो यहाँ पे देखो आपको गुडविल वगैरह पूछा है, तो अगर आप ध्यान से अगर यहाँ पे देखोगे ना तो पूरा आपका ये पेपर खाली दो टॉपिक पे डिपेंड है। मतलब देखो ना, क्वेश्चन नंबर वन आपका कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट है, राइट, और उसको वही आया। क्वेश्चन नंबर टू में ये वैल्यूएशन ऑफ, uh, बिजनेस आया, उसको और को सेवन एट मार्क्स को जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है उसमें से आया। और अगर आप देखो क्वेश्चन नंबर थ्री में फिर से वैल्यूएशन ऑफ गुडविल मतलब वैल्यूएशन ऑफ बिजनेस आया फिफ्टीन मार्क्स के लिए, और उसको अगर आप देखोगे ये क्वेश्चन है, उसको और का क्वेश्चन देखोगे तो ये देखो यहाँ पे, हाँ, ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है हमारा उसके हिसाब से यहाँ पे आया है, ठीक है, बोरोइंग कॉस्ट वगैरह है ना उसके हिसाब से एट सेवन एट मार्क्स को, ठीक है। एक तो आप क्या कर सकते हो उसमें से, मतलब ये तो आपको करना ही करना है, कौन सा, ये वाला मतलब गुडविल वाला और कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट वाला, और इसमें से आपको जो भी इजी लगता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में से, जैसे कि बोरोइंग कॉस्ट रहेगा, आपका सेगमेंट रहेगा, ये आप करके रख सकते हो, ठीक है। ये क्वेश्चन हमारा मतलब क्वेश्चन पेपर 2019 का था। अगर आपको पता है क्वेश्चन नंबर फोर आपको यहाँ पे ट्रू फॉल्स एट मार्क्स के लिए मतलब ऑब्जेक्टिव, और यहाँ पे देखो यहाँ पे आपको मैच द फॉलोइंग पूछा गया था, ना कि यहाँ पे फिलिंग द ब्लैंक्स, ठीक है। तो ये हुआ। और उसको और को अगर आप देखोगे तो क्वेश्चन नंबर फोर है आपका जो कि शॉर्ट नोट्स है, लेकिन ये और को है, हाँ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को, ठीक है। देखो अभी नेक्स्ट वाला ये वाला देखते हैं क्वेश्चन पेपर मतलब 2018 वाला, ठीक है। हाँ, ये देख, देखने से पहले मैं आपसे कुछ बात कहना चाहूँगा। देखो ये आप स्टडी आपका तो हो चुका होगा, लेकिन किसी कोई बाकी है, कोई भी डाउट है आपको तो देखो हमारे ये पूरा जैसे मैंने बताया सभी टॉपिक की वीडियो लेक्चर्स रहते हैं, वो आपको मिल सकते हैं। देखो आप इस नंबर पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हो eight zero five five nine six nine four five zero. देखो एकदम रीजनेबल फीस है हमारी, उस रीजनेबल फीस में आपको मतलब ना कि, अ, इस सब्जेक्ट का मतलब corporate finance का आपको जीएसटी या फाइनेंशियल मैनेजमेंट हर एक सब्जेक्ट के आपको हर एक टॉपिक के वीडियो लेक्चर्स मिलते जाएँगे, मतलब मिल जाएँगे, हाँ, एकदम रीजनेबल फीस में आप ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हो। देखो इसमें जैसे जो इम्पोर्टेंट है आपको वही वहाँ पे सब लिया है मैंने, ठीक है, अच्छी तरह से स्टेप बाय स्टेप। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो ये मई 2018 का पेपर है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है वो फिर से आप देख सकते हो कि कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट के ऊपर है।
और नीचे अगर उसको और का क्वेश्चन देखोगे आप, ये देखो सेम कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट, तो आपको ये डेफिनेटली ये टॉपिक अच्छी तरह से करना ही करना है, ठीक है। उसमें अगर आप ध्यान से देखोगे ना, एडजस्टमेंट भी वही रहते, कॉमन एडजस्टमेंट, जैसे कि आपको पता है कि कितना शेयर्स एक्वायर किया, कब एक्वायर किया। उसके बाद आप देखो क्रेडिटर्स इंक्लूड है, मतलब आपको पता है क्रेडिटर्स डेटर्स में से हम ये कॉमन म्यूचुअल ड्यू से कहते हैं वो माइनस करते हैं। स्टॉक वाले एडजस्टमेंट देखो यहाँ पे, हाँ ये सब हमने हमारे वीडियो लेक्चर में कवर किया है, ठीक है। तो ये आप अच्छी तरह से कर सकते हो। देखो इस टाइप का एक सम आता ही आता है दोनों में से, मतलब एक और दूसरा और आपको आता है, उसमें से एक वैसे ही है, कॉमन एडजस्टमेंट रहती है, ठीक है। अगर आप क्वेश्चन नंबर टू की बात करोगे तो देखो ना यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू आया है आपका, ये देखो बोरोविंग कॉस्ट, राइट, लेकिन फिफ्टीन मार्क्स को पूछा गया, देखो ये फिफ्टीन मार्क्स को बोरोविंग कॉस्ट ये पूछा गया है, ठीक है। उसको और को अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये देखो ना, और को क्या पूछा गया उन्होंने, तो यहाँ पे गुडविल का है, मतलब वैल्यूएशन ऑफ गुडविल या शेयर्स उसका देखो देख सकते हैं क्या पूछा है यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे गुडविल की वैल्यू पूछे, समझ में आ रहा है ना, सुपर प्रॉफिट मेथड से, और value of value of business भी पूछा है, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखोगे ये क्वेश्चन नंबर थ्री अगर आप देखोगे तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर जो थ्री है वो भी फिर से वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, मतलब वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स, देखो वैल्यूएशन ऑफ बिजनेस जिसे हम कहते हैं उसमें गुडविल भी पूछा जाता है, आपको पता है, और शेयर्स की वैल्यू। यहाँ पे इस क्वेश्चन में शेयर्स की वैल्यू पूछी है, देखो ब्रेकअप वैल्यू मेथड से, मार्केट वैल्यू मेथड से और फेयर वैल्यू मेथड से, ठीक है। तो देखो जैसे कि पिछला वाला हमने देखा था क्वेश्चन पेपर, वैसा ही पैटर्न है देखो यहाँ पे भी, मतलब क्वेश्चन नंबर आपका सेकेंड में देख सकते हो आप, सेकेंड में और क्वेश्चन नंबर थर्ड में फिर से गुडविल का ही क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, है कि नहीं। तो आपका दो टॉपिक में पूरा यहाँ पे मतलब पेपर कवर हो जाएगा। देखो अगर और की बात करोगे क्वेश्चन नंबर थर्ड का, तो यहाँ पे सेवन सॉरी एट मार्क्स को यहाँ पे सेगमेंट मतलब रिपोर्टेबल सेगमेंट यहाँ पूछा है। ये देखो इजी है इतना, ये भी हमने लिया, आपको पता है, ठीक है। उसके बाद सेवन मार्क्स को अगर आप देखोगे तो फिर से यहाँ पे देख सकते हो आप, मतलब जो कि हमारा बोरोविंग कॉस्ट वगैरह उस टाइप का यहाँ पे सम पूछा गया है, हाँ बोरोविंग कॉस्ट का, ठीक है। तो देख सकते हो आप यहाँ पे ये पूरा पेपर हो गया, मतलब क्वेश्चन नंबर थर्ड तक। क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपको पता है यहाँ पे मैच द पेयर्स पूछा है एट मार्क्स को, और उसके बाद यहाँ पे पूछा है आपको ट्रू और फॉल्स, ठीक है। और उसको और को यहाँ पे थ्योरी क्वेश्चन से शॉर्ट नोट्स है, ठीक है। देखो मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, आप ध्यान से पूरा पहले तो आपको ये इसमें से कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट वाला अच्छी तरह से करना है, उसके बाद गुडविल का करो, और उसके बाद बोरोविंग कॉस्ट सेगमेंट वगैरह जो भी आपको इजी लगता है वो आप करके रखना। लेकिन, लेकिन फिर से मैं बात कर रहा हूँ कि कंसोलिडेट को और में मत डालना, वो आपको कंपलसरी करना ही करना है। पहले उसका हंड्रेड परसेंट वो कर लो, उसके बाद देखो वैल्यूएशन ऑफ बिजनेस भी ईजी है, देखो इसमें अभी मैंने दिखाया उससे भी इजी क्वेश्चन आएगा, डेफिनेटली उससे इजी आएगा। तो वैल्यूएशन ऑफ बिजनेस मतलब गुडविल और जो भी आपका शेयर्स की वैल्यू है उसके फॉर्मूला वगैरह अच्छी तरह से कर लो, वो कर लो, पूरा पेपर हंड्रेड परसेंट अच्छी तरह से कवर हो जाएगा। और सेगमेंट वाला वगैरह ईजी है, वो भी देख के रखो, ठीक है। आपको जो भी क्वेश्चन पेपर में ईजी लगेगा वो आप सॉल्व कर पाओगे। और ऑब्जेक्टिव भी अच्छी तरह से कर लेना, पढ़ लेना, ठीक है। ओके, फिर भी कोई डाउट है तो हमारे पर्सनल व्हाट्सअप ग्रुप पे आप पूछ सकते हो, ठीक है। चलो थैंक यू, जल्दी मिलते हैं अगले वाले वीडियो में, जो कि नेक्स्ट कोई पेपर पैटर्न मतलब नेक्स्ट सब्जेक्ट पे आएगा। Thank you.